श्रद्धा हत्याकांड मामला अभी ठंडा भी नहीं पड़ा था कि राजधानी दिल्ली में एक और ठीक उसी तरीके से एक और कत्ल हो जाता है और लड़की की लाश को फ्रिज में रख दिया जाता है। डीसीपी क्राइम सतीश कुमार हमारे साथ हैं, जिन्होंने बहुत तेज़ी से जो आरोपी है उसको पकड़ लिया। सर, सबसे पहले तो बधाई, आपने बहुत तेज़ी से इस मामले में को सॉल्व किया। क्या था पूरा मामला?
साहिल गहलोत नाम के व्यक्ति का निक्की यादव नाम की महिला के साथ दोस्ती थी। 2018 से वो एक दूसरे को जानते थे। साहिल गहलोत के परिवार वालों ने उनकी शादी कहीं और तय कर दी थी। 9 तारीख को मंगनी थी, 10 तारीख को शादी तय थी। 9 तारीख को जब उनकी महिला मित्र निक्की यादव को पता चलता है कि उनकी तो शादी कहीं और हो रही है, तो उन्हें कन्फ्रंट करने के लिए बुलाती हैं। रात को साहिल गहलोत निक्की यादव के फ्लैट से उत्तम नगर में उनको पिक करते हैं। रात को वो लोग घूमते हैं गाड़ी में, बहस होती है उनमें, और उसके बाद गुस्से में आकर साहिल गहलोत निक्की यादव का अपने मोबाइल फ़ोन के केबल वायर से गला घोंटकर हत्या कर देते हैं। हत्या के बाद वो उनकी लाश को छुपाने की नीयत से उनके खेतों में जो एक छोटा ढाबा उन्होंने खोला हुआ है, उस ढाबे में लाके किचन में जो फ्रिज था, फ्रिज में जो डेड बॉडी थी उसको रख देते हैं कंसील करने के लिए। और उसी दिन 10 तारीख की शाम को जहां उनकी शादी तय थी, वो अपनी शादी अटेंड करने चले जाते हैं।
शादी करने चले जाते हैं। कितने साल से ये लिव इन में क्या रह रहे थे? कहाँ मुलाकात हुई थी साहिल गहलोत की निक्की यादव से?
2018 से एक दूसरे को जानते थे। इनकी मुलाकात सबसे पहले उत्तम नगर में कोचिंग सेंटर में हुई थी, जहां दोनों कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे। बीच में ये काफ़ी साथ रहे हैं। कहाँ एग्जैक्टली और कितने टाइम के लिए रहे हैं ये अभी अनुसंधान का विषय है, इसमें हम जांच कर रहे हैं, उससे पूछताछ जारी है। लेकिन ये 5 साल से एक दूसरे को जानते हैं, इकट्ठा रहे हैं।
साहिल ने जिस दिन, जिस रात मर्डर किया, 9 और 10 की रात बताया जा रहा है उसने मर्डर कर दिया था, तो ये मर्डर कहाँ पर, किस जगह उसने किया था और उसके बाद लाश को लेकर कितनी दूर वो ढाबा है, कहाँ तक गए थे?
अभी तक जो तथ्य सामने आए हैं उनके हिसाब से दो चीज़ें साफ हैं। एक तो जो हत्या हुई है वो कार में हुई है, उस कार में ही वो अगली उनको बैठा के वापस लेकर आए हैं। एग्जैक्टली किस जगह पे हुई है उसके लिए हम सीसीटीवी देख रहे हैं और बाकी हम अपनी जांच कर रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने जो अपना जो उनकी जगह है, खेत है जहाँ उनके मित्राऊ गांव में, वहाँ ला के उन्होंने जो विक्टिम है उनकी लाश को फ्रिज के अंदर कंसील कर दिया।
साहिल गहलोत की बताया जा रहा है कि 10 तारीख की निकाह था या शादी थी सर, क्या था? निकाह था या शादी?
शादी।
शादी थी। साहिल गहलोत हिंदू ही हैं, क्योंकि खबरें ये भी आ रही थी कि निकाह किया, ऐसा तो कुछ नहीं जैसे आफ्ताब श्रद्धा वाला मामला था, ऐसा तो कुछ नहीं था।
अभी तक जो हमें पता चला है वो ये है कि साहिल गहलोत की शादी थी, मांडोठी गांव था शायद से वहाँ पे, तो 10 तारीख को उनकी शादी संपन्न हुई है।
एग्ज़ाम जो दे रहे थे, कंपटीशन जो एग्ज़ाम दे रहे थे, वो किस किस चीज़ के दे रहे थे? सुनने में ये भी आया, गलगोटिया में भी रहा साहिल, वहाँ पर भी।
पहले ये एसएससी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे। गलगोटिया यूनिवर्सिटी में साहिल ने बी फार्मा में एडमिशन ले रखा था और निक्की यादव ने इंग्लिश ऑनर्स में एडमिशन ले रखा था।
बी फार्मा और निक्की यादव ने इंग्लिश इसमें। सर, जिस दिन मर्डर किया, बताया जा रहा है कि वहाँ से कश्मीरी गेट की बात आ रही है, कश्मीरी गेट का इलाका था जहाँ पर पूछताछ में जो हमें सूत्रों द्वारा पता चला है कि उसका गला घोट के वो आगे बैठा हुआ था, तो किस तरीके से वो आगे बैठी हुई थी, कैसे पीछे से जाके, किस तरीके से जो उसने पूछताछ में बताया जांच में?
अब तक जो पता चला है हमें, वो आगे बैठी हुई थी लड़की और उसका गला दबाया है और इसके दबाने की पुष्टि जब लाश मिली है तो उसके जो गले पे जो निशान है उससे भी होती है। बाकी और ज़्यादा डिटेल में कल जब पोस्टमार्टम होएगा लड़की का तो उसमें डिटेल आएंगी। बाकी
तो कहा यह भी जा रहा है कि कश्मीरी गेट से मित्राऊ गांव कम से कम 35-40 किलोमीटर पड़ता है, लगभग 30 किलोमीटर के करीब पड़ता है। तो कितना घुमाया इसने लड़की को लेकर, कहाँ कहाँ गया उसकी लाश को लेकर?
ये शाम को जो अभी तक हमें पता चला है अक्यूज्ड के वर्जन के अनुसार, जिसको भी वेरीफाई करना बाकी है, ये शाम को आनंद विहार, कश्मीरी गेट साइड, इस साइड ये घूमे हैं गाड़ी में। दिल्ली में काफ़ी दूर तक ये गाड़ी में घूमे हैं। उसके बाद वहाँ से काफ़ी दूर है, दिल्ली का दूसरा किनारा है वो, अगर आप देखें तो आनंद विहार से या आईएसबीटी से भी, तो इनको काफ़ी टाइम लगा है क्योंकि इसके अनुसार रात को जो 7-8 घंटे का टाइम था उसमें इनकी बहस भी हुई है, बातचीत भी हुई है, लड़ाई भी हुई है, हत्या भी करी है। फिर इसने सोच विचार भी किया है कि इसको कहाँ मैं छुपाऊँ, इसको क्या करूँ मैं इस बॉडी का, डेड बॉडी का। तो इस सब में ये पूरी रात लगी है इसमें। इसके लिए हम गहनता से जांच कर रहे हैं कि किस टाइम ये कहाँ था। वो सीसीटीवी फुटेज मिलने के बाद ही क्लियर हो पाएगा और बाकी उनका रिकॉर्ड देखने के बाद, उनका जो रूट है एक टाइप से वो चार्ट आउट करने के बाद।
आज 14 तारीख हो गई सर, 10 तारीख की हत्या की थी। क्या कुछ ऐसी प्लानिंग थी इसकी, जिस तरीके से श्रद्धा की हत्या करके टुकड़े कर दिए गए, तो इस तरीके से बॉडी को ठिकाने लगाने की कुछ प्लानिंग थी इसकी, जो पूछताछ में सामने आई बात?
अभी तक इतना ही आया है कि उस दिन शादी की वजह से, उस फैसले की वजह से दोनों में मनमुटाव हुआ है, दोनों में बहस हुई है और उसके बाद ये उसको डिस्पोज ऑफ कैसे करना चाह रहा था वो तो अभी हम नहीं के बता सकते निश्चित तौर पर, क्योंकि डिस्पोज ऑफ करने से पहले ही हमने बॉडी को रिकवर कर लिया था। बॉडी ऑफ कोर्स बॉडी वहाँ रखी हुई थी, तो अल्टीमेटली इसने डिसाइड करना था कि बॉडी का क्या करेंगे, लेकिन उससे पहले ही हमने इनको पकड़ के गिरफ्तार करके और इनकी निशानदेही पे हमने बॉडी को रिकवर कर लिया था।
साहिल का साथ देने में क्या कुछ और लोग भी संदिग्ध हैं कि इतने दिन उसने बॉडी रखी, क्या साहिल का किसी ने सपोर्ट किया, किसी ने साथ दिया?
अभी तक ऐसा कुछ सामने नहीं आया है।
साहिल अकेला ही उसने
अभी तक जो आया है, जो अभी तक तथ्य हमारे सामने आए हैं, उसमें अकेले साहिल ने ही इसकी इस अंजाम को आ, वार, इस वारदात को अंजाम दिया है।
तो ये क्राइम ब्रांच के डीसीपी सतीश कुमार थे जिनका साफ कहना था साहिल ने ही किया। और सबसे बड़ी बात है कि आज ही सर, आज ही आपको पता चला तो आज ही आपने बॉडी रिकवर कर ली।
हाँ जी, सुबह हमें सीक्रेट इन्फॉर्मेशन मिली थी। हमारे जो एसीपी राजकुमार हैं वेस्टर्न रेंज क्राइम ब्रांच के, और उनके इंस्पेक्टर सतीश कुमार हैं, एएसआई सुरेश हैं, जिनकी इन्फॉर्मेशन के ऊपर हमने ये एक्शन लिया था। फिर इनको गिरफ्तार किया गया, इनसे गहन पूछताछ करेगी, उसके बाद ये सब चीज़ें सामने आई हैं।
तो कुल मिला के जिस तेज़ी से क्राइम ब्रांच ने यहाँ पर जो तत्परता दिखाई, तत्परता से उस लड़के को, आरोपी को, साहिल गहलोत को गिरफ्तार कर लिया और बॉडी बरामद कर ली, पूरा केस सॉल्व कर दिया, वो वाकई काबिल तारीफ है। कैमरामैन धीरज ठाकुर के साथ विनय सिंह, News24 Delhi.
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.